आदाब दोस्तों, मैं हूं एम वाजिद, आप देख रहे हैं Paigham TV. prime time में आज हम बात करेंगे ख़दीम शहर hyderabad की। यूँ तो ख़दीम शहर की तहज़ीब सारी दुनिया में मिसाली मानी जाती है, लेकिन चंद दिनों से चंद औबाश किस्म के नौजवान लड़कियों और ख़वातीन पर जुमले कसते हुए उन्हें हरासा कर रहे हैं। ऐसी शिकायत भी मौसूल हुई हैं कि कुछ नौजवान टोले बनाकर चार मीनार के अतराफ़ व अकटाफ़ लड़कियों से छेड़खानी करने लगे हैं। ऐसे ही एक वाक़ये में एक नौजवान को पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया है। अब ये गिरफ़्तारी किस लिए अमल में लाई गई और लड़की ने उस लड़के का वीडियो किस तरह बनाया, ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फ़ारूक की ये ख़ास रिपोर्ट। हम हिंदुस्तानी हुक्मरानों पर तनकीद करते हैं, उनकी कोताहियों को मंज़र-ए-आम पर लाने के लिए उनकी गाड़ियों के आगे पीछे दौड़ने वाले सहाफ़ी भी यहाँ हमें नज़र आ जाते हैं। तनकीद करना यहाँ एक आम सी रवायत बन चुकी है। किसी चौक में अगर चार बेकार बेरोज़गार लोग बैठे गुपशुप कर रहे हों तो उसमें सियासी हुक्मरानों का जिक्र ज़रूर होता है। अगर किसी होटल में चले जाएं तो वहाँ भी लोग हुक्मरानों का ही जिक्र शर कर रहे होते हैं। अगर किसी टीवी चैनल पर कोई टॉक शो देखने का इत्तेफाक हो तो वहाँ भी हुकूमत की धज्जियाँ बिखेरी जाती हैं। इन धज्जियाँ बिखेरने वालों में हम खुद भी शामिल हैं। लेकिन एक अवामी तिजारती इलाके में अगर कोई नौजवान किसी लड़की या खातून से बदतमीज़ी करे तो फिर इसका क्या? यूँ तो माशरे में आमतौर पर आपको तीन तरह के लोग मिलेंगे, इन पर कौन बात करेगा? कहते सुना गया है कि तहजीब इंसान को जीने का सलीका सिखाती है, लेकिन कुछ लोग यहाँ ऐसे भी हैं तहजीब का दामन जिनके हाथ से छूटता जा रहा है। आइए आज मैं आपको ले चलता हूँ ख़दीम शहर के इलाके शालीबंडा में, जहां तहजीबों का तसादुम आप साफ तौर पर देख सकते हैं। आपके स्क्रीन पर मौजूद ये शख्स अपने साथियों के हमरा किसी लड़की या खातून से महू गुफ्तगू है। लड़की का इल्ज़ाम है कि इस शख्स ने उसके साथ छेड़खानी की है। उसके बाद धमकी देते हुए कहा है कि देख लूंगा तुम्हें। इस मंजर को देखकर राह चलने वाले हैरान हो गए। उन्हें समझ ही नहीं आया कि ये नौजवान क्या कह रहा है, क्यों कह रहा है। ख़दीम शहर की तहजीब सारी दुनिया में मशहूर मानी जाती है, लेकिन इस नौजवान की हरकत ने यह साबित कर दिया कि माशरे में मौजूद तीन तरह की अवाम में इसका नंबर तीसरा ही है, जो सिर्फ बुराई ही नहीं बल्कि इख्तिलाफ़ राय पर भी गाली गलोच पर उतर आते हैं। ये लोग तहजीब नाम से नावाकिफ़ होते हैं। इनकी गुफ्तगू से इनकी तरबियत की झलक वाज़े नज़र आती है कि किस माहौल में उनकी तरबियत की गई है। ऐसे अफराद माशरे में शर पैदा करने का काम करते हैं। जब ये नौजवान लड़की से सख्त कलामी में मसरूफ़ था तो लड़की मारे खौफ के कांप रही थी और हिम्मत जुटाकर उसने नौजवान के बर्ताव और इंतशार की वीडियो मोबाइल फ़ोन पर रिकॉर्ड की और फ़ौरन इसकी शिकायत पुलिस से की। उसके बाद वाला मंजर अचानक बदल जाता है। शालीबंडा पुलिस ने नौजवान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करते हुए उसे गिरफ्तार कर लिया, जहां यही नौजवान एक लड़की के सामने उछल रहा था, कूद कूद कर उसे डराने की कोशिश कर रहा था। पुलिस स्टेशन में भीगी बिल्ली बना खड़ा रहा और अपनी गलती को तस्लीम कर लिया। बताया कि उसे इस तरह बात करने की ज़रूरत नहीं थी। पुलिस ने उसे रिमांड पर भेज दिया है और क़दीम शहर के नौजवानों को खबरदार किया है कि लड़कियों के अलावा किसी भी शख्स के साथ अगर कोई बदतमीज़ी से पेश आएगा तो पुलिस बर्दाश्त नहीं करेगी। खाती पाए जाने वालों के खिलाफ सख्ती से निपटा जाएगा। hyderabad जो कि कदीम तरीन तहजीबों का मस्कन रहा है, ऐसे में नौजवानों का ख़वातीन और लड़कियों के साथ इस तरह का रवैया अवाम में गलत पैगाम पहुंचाएगा और ये शेर हम पर सादिक आएगा कि तुम्हारी तहजीब अपने खंजर से आप ही ख़ुदकुशी करेगी, तुम्हारी तहजीब अपने खंजर से आप ही ख़ुदकुशी करेगी, जो शाख नाजुक पे आशियाना बनेगा नापायदार होगा।
हाँ, लियो, क्या दियो आपको? क्या करते? टाइगर ही कर रहे तुम्हारे मालूम रख के कैसा जाते? हाँ? आप मैं थूकता हूँ तेरी मुंह पे। क्या करती मुंह पे?